Hello friends, welcome to stock market tricks. कैसे हैं आप लोग? आई होप आप लोग अच्छे ही होंगे और आपकी ट्रेडिंग जो है आगे बढ़ भी रही होगी और आप सीख भी रहे होंगे इस चैनल से, कुछ ना कुछ चीज़ों को लर्न कर रहे होंगे कि कैसे ट्रेडिंग लेना है, क्या सेटअप होना चाहिए, कहाँ स्टॉप लॉस रखना है। तो ये सब चीज़ों को मैंने पिछले वाले वीडियोज़ में बताया हुआ है, अगर आपने नहीं देखा है तो प्लीज़ जाके उसको देखिए। और प्रॉपर price action से मैंने रेंज निकालना भी बताया है, कैसे रेंज निकालते हैं अगले दिन के लिए, क्या-क्या चीज़ों को हमें फॉलो करना चाहिए, तो सारी चीज़ों को मैंने बताया है अपने वीडियो में। अब इस वीडियो में मेरा जो टॉपिक है आज का वो है कि क्या ट्रेंड लाइन आपको लॉस दे सकता है। जी हाँ, बराबर दे सकता है लॉस, अच्छा खासा लॉस दे सकता है, आपको जो है फुल बना सकता है। तो वो चीज़ों को हम लोग समझते हैं चार्ट पे कि कैसे मैंने जो बातें बोली है वो गलत हो सकती है या फिर सही हो सकती है, उसको हम एक्सप्लेन करते हैं चार्ट के द्वारा। अब ये चार्ट पे हमने जो है Nifty का इंडेक्स का स्पॉट का चार्ट लगाया हुआ है फाइव मिनट का। फाइव मिनट इसीलिए क्योंकि एक तो हमें अर्ली एंट्री मिलेगी और जो हमारा स्टॉप लॉस रहेगा छोटा रहेगा, तो इसीलिए हम बोलते हैं बराबर कि आप फाइव मिनट का चार्ट यूज़ कीजिए। फिफ्टीन मिनट अगर यूज करते हैं तो उसी के अकॉर्डिंग आपका जो स्टॉप लॉस है इंक्रीज हो जाता है। इसीलिए मैं आपको बोलता हूँ कि फाइव मिनट का चार्ट ठीक है, चलेगा। आ, लेकिन इसमें आपको जो चीज़ें ध्यान में रखनी है वो क्या है। अब जैसे हम ट्रेंड लाइन ड्रॉ कर रहे हैं, अब ट्रेंड लाइन जो मैंने यहाँ पे ड्रॉ की, अब मार्केट यहाँ हमारी बहुत बड़ी गैप अप से ओपन होती है, तो आपको कभी भी गैप अप पे ट्रेड नहीं लेना है, आपको वेट करना है मार्केट को स्टेबल होने के लिए। और जब मार्केट स्टेबल हो जाती है तो हमें एक रेंज फाइंड करना है कि कहाँ पे मार्केट का एक एंट्री पॉइंट बन रहा है और कहाँ से हम एंट्री ले सकते हैं। हमारा ट्वेंटी ई एम ए जो है उसके आसपास कैंडल होनी चाहिए, तभी वो एक वहाँ से सपोर्ट लेके मार्केट उठेगी तो वहाँ पे हमको एक अच्छा खासा बेनिफिट प्रॉफिट दे सकती है। तो मार्केट यहाँ पे गैप अप ओपन होती है और इस तरह से मार्केट ऊपर जा रही है, ऊपर जा रही है। तो मैंने आपको बोला है इस तरह से अगर मार्केट कभी भी गैप अप या फिर गैप डाउन होगी ना ओपन, तो आपको कम से कम 10 बजे तक, 10:15 तक, 10:20 तक आपको रुकना है, वेट करना है। तो अब ये देखिए हमारा जो कैंडल है 10:20, 10:15, 10:25 सारा कुछ यहाँ पे आपको दिख रहा है। तो यहाँ पे क्या कर रही है मार्केट, एक अब मैंने यहाँ पे एक ट्रेंड लाइन ड्रॉ की, देखेंगे आपको ट्रेंड लाइन कैसे ड्रॉ होता है। तो मैंने इस तरीके से, चलिए ऐसा हमारा ट्रेंड लाइन ये ड्रॉ हो चुका है। तो ट्रेंड लाइन ड्रॉ हुआ हमारा और हमने क्या सोचा कि अब तो 10-20 हो गई है, इस कैंडल ने इसको क्लोजिंग दे दी। यहाँ पे हमारा जो ये ट्रेंड लाइन है ब्रेक हो चुका है, इस तरह से यहाँ पे ब्रेक होके कैंडल्स बन रही है, अब तो इसको नीचे जाना चाहिए। तो आपने ले लिया सेल में एंट्री, लेकिन आपने जो बातें यहाँ पे नोटिस नहीं की वो ये है कि मार्केट जो है जब भी ऊपर जाएगा तो या तो वो सपोर्ट लेगा उसको एक, जैसे हम लोग सीढ़ी पे चढ़ते हैं, सीढ़ी जो होता है, स्टेयर्स जो होता है, तो हम लोग एक पैर नीचे रखते हैं, सपोर्ट लेते हैं, फिर ऊपर जाते हैं। उसी तरह मार्केट भी एक सपोर्ट लेती है तभी ऊपर जाती है, ना कि ऐसे ही वो ऊपर चली जाएगी, उसको एक सपोर्ट चाहिए होता है।
मार्केट में अगर बायर्स ज़्यादा हैं, बहुत ज़्यादा बायर्स है सेलर्स से, तो इस तरह से वो एक्ट करती है, ऊपर जाए जा रही है, ऊपर जाए जा रही है। लेकिन जब एक रेंज में वो काम करने लगती है तो उसको एक सपोर्ट चाहिए होता है। अब आप देखेंगे कि ये जो हमारा लाइन है, रिसेंट स्विंग लो हमारा कहाँ बन रहा है, यहाँ पे आप देखिए ये जो रिसेंट स्विंग लो है ये वाले कैंडल पे ये बन रहा है। अब आप देखेंगे इसी कैंडल के आसपास जो है मार्केट बार बार आ रही है, और ये आई है इस पे one times, two times, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten, eleven, बहुत टाइम तक आई है और इसने इसको रिस्पेक्ट दिया है। तो अब हमें क्या करना है कि हमें अगर मार्केट ऐसे रिस्पेक्ट कर रही है किसी लेवल को तो हो सकता है यहाँ से मार्केट ऊपर जाएगी, तो हमें ये देखना है कि हमें कहाँ पे एंट्री करनी है। तो हमने जो यहाँ से ट्वेंटी ई एम ए को प्लॉट कर दिया। मैंने आपको बोला है कि जब भी, भी मार्केट बाउंस बाउंस होती है या फिर ओपन होती है बहुत ज़्यादा ऊपर गैप अप से, तो आपको क्या करना है, वेट करना है और आपको देखना है कि ई एम ए के आसपास हमारी कोई कैंडल बन रही है, पास आई और इस तरीके से कोई एक लेवल पे सपोर्ट ले रही है, तो आपको एंट्री लेनी है और आप ले सकते हैं, अच्छा सा रहेगा। क्योंकि देखिए हमारा स्टॉप लॉस यहाँ पे बहुत छोटा सा रहता। अगर हम स्टॉप लॉस की बात करते तो इस स्विंग लो, इस स्विंग लो के नीचे हम कहीं ना कहीं अपना स्टॉप लॉस देते, पाँच सात पॉइंट का एक बफर रखते, यहाँ पे रखते हम। और आप देखिए अगर आप इस कैंडल पे एंट्री करते, मैंने अपने टेलीग्राम चैनल पे भी ये लेवल्स पोस्ट किए थे कि मार्केट जो है नाइन एट टू जीरो से लेकर टू फाइव तक एक लेवल जो है सपोर्ट दे रही है मार्केट को। तो यहाँ से ये मार्केट जो ऊपर गई है, आप देखेंगे ये जो हाई इसने बनाया है बारह बज के बीस मिनट पे, इसका जो हाई है नाइन एट एट नाइन, मतलब नब्बे, नाइन एट नाइन जीरो, कहाँ से कहाँ आप अगर यहाँ पे एंट्री लेते, आप इसका आप हाई देखेंगे तो चालीस, मतलब पचास पॉइंट का यहाँ पे आपको इसने मूव दिया है। अब ये बात हो गई हमारी एंट्री करने की। अब हमने यहाँ पे एक और ट्रेंड लाइन ड्रॉ किया, क्योंकि हमें पता चल गया कि भैया ये जो सपोर्ट है मार्केट को दे रहा है यहाँ से इस लेवल पे, तो हमने ऐसे प्रॉपर एक ट्रेंड लाइन ड्रॉ कर दी। या फिर आप जैसे ट्रेंड लाइन ड्रॉ करते हैं आप वैसे कर सकते हैं, लेकिन कम से कम एक वीक हमें बनाना है। अब इस तरीके से मार्केट ऊपर चली गई, हमें, हमें अपना प्रॉफिट बुकिंग भी देखना है कि भैया प्रॉफिट बुकिंग भी हमें करना है, ठीक है। तो ठीक है, चालीस पचास पॉइंट आ गए तो अच्छा है, आप निकल जाइए, क्या दिक्कत है। एक देखिए मार्केट में क्या है कि आपका एक टारगेट और एक स्टॉप लॉस सेट रहना चाहिए कि मुझे इतने परसेंट का स्टॉप लॉस और इतने परसेंट का टारगेट चाहिए, तभी मार्केट में प्रॉफिट बना पाएंगे। अदरवाइज क्या होगा कि आप प्रॉफिट में रहेंगे, अचानक से ये बड़ी कैंडल बनेगी और ये नीचे गिरेगी। होता क्या है कि जब मार्केट ऊपर जाने लगती है तो क्या होगा कि बायर्स तो इंक्रीज होंगे ही, बायर्स जब इंक्रीज होंगे उनको एक अच्छा लेवल मिलेगा या उनके टारगेट के आसपास मार्केट चली जाएगी, तो वो क्या करेंगे कि प्रॉफिट बुकिंग कर लेंगे। अब जब वो प्रॉफिट बुकिंग कर लेंगे तो जो बायर्स होंगे वो सेलर्स बन जाएंगे, तभी से इस तरह से बड़ी बड़ी कैंडल्स बनती है।
इसी तरीके से बड़ी बड़ी कैंडल बनेगी और आप निकल जाएंगे, एग्जिट हो जाएंगे, आपने अगर टारगेट अपना फिक्स नहीं किया हुआ है। और आजकल आप देख ही रहे हैं कि मार्केट कितनी ज़्यादा वोलेटाइल है, तो मार्केट ऐसे ही एक्ट करेगी। अब देखिए यही जो रेंज है हमारा, जो 9820 से लेकर 9825 का जो रेंज है, मार्केट इसको भी नीचे की तरफ रिस्पेक्ट कर रही है। अब यहाँ पे क्या हुआ, इसने इसको ब्रेक किया और फिर आप देखेंगे कि यहाँ भी अच्छे से गिरी है, फिर यहाँ पे इसने इसको ब्रेक किया, फिर ये ऊपर गिरी। तो हमें जो है इस तरीके से एक रिसेंट जो सपोर्ट और रेजिस्टेंस है फाइंड करना आना चाहिए लाइव मार्केट में। अब देखिए इस पर्टिकुलर एक लेवल पे मार्केट बार बार सपोर्ट ले रही है, आप देखेंगे यहाँ पे कितनी बार आई है। तो इस तरीके से आपको जो है लाइव मार्केट में रिसेंट वाला सपोर्ट रेजिस्टेंस फाइंड करना है और आपको देखना है प्रॉपर जो मेरा परफेक्ट सेटअप है वो बन रहा है या फिर नहीं बन रहा है, तभी आपको एंट्री लेनी है। अदरवाइज जो ये ट्रेंड लाइन है आपको लॉस करवा देगा। अब हम बात करते हैं इस दिन, पिछले वाले दिन चलते हैं। मार्केट हमारी ओपन होती है 29 को। ये देखिए यहाँ पे 9:15 का कैंडल, इतना बड़ा कैंडल हमारा है, हमको मार्केट को सस्टेन होने देना है। अब आप देखेंगे यहाँ पे मार्केट जो है एक रेंज में काम कर रही है इस तरीके से, जो हमारा ट्रेंड लाइन फॉर्म हो रहा है इस तरीके से, और मार्केट सपोर्ट ले रही है ऐसे ऐसे जिग जैग की तरह सपोर्ट ले रही है इसी पॉइंट पे बार बार ऐसे आ रही है। और ईएमए के ऊपर भी हमारा है ये, तो छोटे छोटे कैंडल्स भी बन रहे हैं। तो एंट्री हमेशा कहाँ पे होती है, जो हमारे छोटे कैंडल्स बनते हैं उस पे होती है। जो हमारा स्विंग लो रहता है वो हमारा स्टॉप लॉस रहता है। तो स्विंग लो आपका कहीं ना कहीं यहाँ पे बनता है, ये स्विंग लो रहता। जो जो स्विंग लो का क्या मतलब है कि जो रिसेंट वाला स्विंग लो, मतलब सबसे जो लो है वो वाला पॉइंट, तो ये आपका लो रहता है, ये लो हो गया। आप देखिए कितनी अच्छे तरीके से ऊपर मार्केट गई है, थोड़ा सा वेट किया, लेकिन देखिए मार्केट का जो एक फॉर्मेशन होता है वो ब्रेक करने में थोड़ा सा टाइम लगता ही है। ऐसा नहीं कि आपने एंट्री ली और वो ब्रेक करके ऊपर जाएगा, इसीलिए पेशेंस आपको रखना पड़ेगा। ओके, अब इस वाले दिन चलते हैं हम 28 को। 28 को क्या हुआ कि आप देखेंगे कि मार्केट हमारी गैप अप फिर से ओपन होती है, लेकिन क्या धड़ाम से ये गिरी है नीचे, बहुत ही अच्छे तरीके से गिरी है। मैंने इसके दिन के पहले एक Nifty का मेरा एक वीडियो आया था, मैंने उस पर कुछ लेवल्स बताए थे कि इस पर्टिकुलर एक लेवल के आसपास आएगी मार्केट तो यहाँ से गिरेगी, और वैसे ही उस दिन हुआ। लेकिन हमें किसी ने देखा नहीं होगा, किसी को पता नहीं होगा, तो हमें वेट करना था कम से कम 10 15 10 20 तक। अब क्या हुआ, इस कैंडल ने इसको यहाँ से ब्रेक दिया, ब्रेकआउट दिया। अब हमें रिसेंट वाला सपोर्ट और रेजिस्टेंस खोजना है कि कहाँ पे मार्केट बार बार आई है। तो आप देखेंगे कि यहाँ पे क्या हुआ, इस पर्टिकुलर लेवल पे आके मार्केट जो है बार बार एक सपोर्ट ले रही थी। आप देखिए यहाँ पे आप देख रहे होंगे, पहले भी पिछले दिन भी आई है ये यहाँ पे, और आज के दिन भी ये इसी पर्टिकुलर एक लेवल पे घूम रही थी, फिर से नीचे आई, फिर यहाँ पे घूमी। तो इस तरह के फेक जो चीज़ें हैं आपको उसको ढूंढना पड़ेगा। और यहाँ पे आप देखो, मैंने अगर यहाँ पे एंट्री की होती या फिर किसी ने एंट्री की होती, मैं आपको बताऊंगा एंट्री कहाँ करनी है। मैंने आपको हमेशा बोला है कि एंट्री जो है आपको ट्वेंटी ई एम ए के ऊपर करनी है, तो यहाँ पे तो बाई में कोई एंट्री बनती नहीं थी क्योंकि हमारा कैंडल जो है ऊपर नहीं गया था। अब इस वाले कैंडल ने यहाँ पे ऊपर पे हमें एक एंट्री तो दे दी थी, लेकिन हमारा जो स्टॉप लॉस रहता कहाँ पे रहता। तो आप देखिए कि आपका जो सपोर्ट है यहाँ पे है, तो कहीं ना कहीं आपको इसके नीचे स्टॉप लॉस रखना पड़ता। तो स्टॉप लॉस जो है आपको मेंटेन करके रखना पड़ेगा, स्टॉप लॉस के साथ आपको काम करना पड़ेगा, तभी जो है पेशेंस भी रखना पड़ेगा। अब देखिए मार्केट कितनी खूबसूरती से यहाँ पे सपोर्ट आई, इसने लिया सपोर्ट और फिर ऊपर गई है। और ऊपर का भी अगर हम रेंज बनाएं, जिसको हम एक रेजिस्टेंस बोल सकते हैं, तो ये रेंज जो है हमारा इस तरीके से आप देखेंगे कि पर्टिकुलर एक लेवल पे यहाँ पे ये इस तरीके से घूम रही थी, ठीक है। आप देखेंगे कि अगले पिछले दिन जो क्या हुआ कि ये सपोर्ट ले रहा था, यहाँ पे ये सपोर्ट ले रहा था, ब्रेक किया इसने, नीचे गए यहाँ पे। अब आज वाले दिन ये रेजिस्टेंस का काम कर रहा था, यहाँ पे आई, यहाँ पे आई, फिर से नीचे गई, फिर से नीचे गई, लेकिन यहाँ पे सपोर्ट जो है एक ठीक ठाक मिल रहा था हमें। और ये कैंडल जो है इसने यहाँ पे क्लोजिंग दी, फिर ये ऊपर गई, फिर ये क्या ऊपर खूबसूरती से ऊपर गई है। अगर यहाँ पे हम ट्रेंड लाइन बनाते तो फिर से हम सोचते कि, कि हमने क्या यहाँ पे, अब तो ये ब्रेक हो गया, अब तो हम यहाँ पे लॉस करेंगे, लेकिन, लेकिन यहाँ पे आप नहीं करते, ठीक है, यहाँ पे नहीं करते, आप यहाँ से निकल जाते और वेट करते कि आप ठीक है यहाँ से निकल जाते, कोई प्रॉफिट नहीं हुआ आपको, यहाँ से आप निकल जाते। फिर आप क्या करते, आप वेट करते सपोर्ट के आसपास आए, सपोर्ट ले मार्केट फिर ऊपर जाए, तब एक हम प्रॉपर एंट्री करें। देखिए मार्केट में कुछ भी परफेक्ट नहीं होता, आपको जो है अपने तरीकों को ठीक करना पड़ेगा अपने तरीके से। और फाइव मिनट मैंने इसलिए हमेशा बोला है कि आपको एक प्रॉपर जो है एंट्री पॉइंट स्टॉप लॉस जो है आपको ठीक ठाक मिल जाता है, प्रॉफिट भी ठीक ठाक हो ही जाता है। अब मार्केट 27 को गैप अप ओपन होती है यहाँ पे, आप देखिए। और हमने क्या किया कि जो ये ट्रेंड लाइन है इसको मिलाते हुए एक ट्रेंड लाइन हमने ड्रॉ कर दी वीक को मिलाते हुए वन टाइम्स यहाँ पे टू थ्री फोर, और यहाँ पे भी कहीं ना कहीं मैच हुआ है हमारा। चलिए इसको प्रॉपर मैच ही करा लेते हैं। ऐसा कोई आ, कोई आ, क्या बोलते हैं उसको, तरीका नहीं होता है कि प्रॉपर एक ट्रेंड लाइन बन जाए और वो सही से काम करे, ठीक है। तो आप देखेंगे कि मैंने आपको हमेशा बोला है कि जो ईएमए के काफ़ी ज़्यादा ऊपर हो तो कोई एंट्री नहीं बनती है, तो यहाँ पे तो एंट्री बनती ही नहीं थी। अब क्या हुआ कि इस पर्टिकुलर एक लेवल पे रेंज पे आके घूमने लगी मार्केट। तो हमने क्या किया कि हमने एक यहाँ पे रेंज बना दिया। आप देखिए बार बार जो मार्केट है यहाँ जा रही थी, यहाँ जा रही थी, इस तरीके से ऐसे ऐसे मूव कर रही थी, लेकिन ये जो हमारा रेंज है ब्रेक नहीं हो रही थी, ब्रेक नहीं हो रहा था यहाँ पे। और जैसे ही इसने यहाँ पे ब्रेक किया है इसको, तो क्या ये कितने अच्छे इसने पॉइंट्स यहाँ पे मूव दिए हैं। तो इस तरीके के जो फेक आउट होते हैं इसको आपको ढूंढना पड़ेगा लाइव मार्केट में, ठीक है। इसको प्रॉपर आप सही तरीके से काम में लेंगे तभी आपको जो है चीज़ और क्लियर हो पाएगी। ओके, तो इस तरीके से आप जो है ट्रेडिंग को अपना और सही भी बना सकते हैं। ट्रेंड लाइन हमें लॉस करवा सकता है, तो आप ट्रेंड लाइन को प्रॉपर यूज करना, सपोर्ट और रेजिस्टेंस से ही उसको इम्प्रूव कर सकते हैं। ये तरीका होता है कि जो हमारा स्विंग हाई और स्विंग लो जो होता है एक तरह से सपोर्ट और एक रेजिस्टेंस की तरह काम करता है। अब इस वाले दिन क्या हुआ, 24 को ये जो है मार्केट बार बार इस रेंज में आ रही थी। आप देखिए यहाँ पे इस पर्टिकुलर रेंज में आ रही थी, मतलब ये एक तरह से सपोर्ट दे रहा था मार्केट को। अब जैसे ही यहाँ पे ये ऊपर चली गई और सपोर्ट लेके यहाँ पे ऊपर चली गई और हमारा एक और ऊपर की तरफ भी रेंज बन रहा था ये। आप देखिए यहाँ पे बार बार मार्केट आ रही थी, ये, ये बार बार जो है मार्केट यहाँ पे आ रही थी, एक तरह से ये रेंज बन गया, छोटा सा रेंज हो गया। अब यहाँ पे सपोर्ट लेके मार्केट क्या ऊपर गई है खूबसूरती से, यहाँ पे हमारी एंट्री बनती थी, ठीक है। तो इस तरीके से जो है आपको करना पड़ेगा। लाइव में देखिए, चीज़ों को समझिए, अलग अलग चार्ट पे जाइए, खोलिए, उसको समझिए। तो price action जो होता है क्या होता है कि आपको सपोर्ट, रेजिस्टेंस, ट्रेंड लाइन सारी चीज़ों को मैच करते हुए भी और ईएमए को लगा के भी, ईएमए इसीलिए ईएमए इसलिए होता है क्योंकि देखिए ईएमए से हमें क्लियर इंडिकेशन मिल जाता है कि हमें बाई और सेल कहाँ पे करना है। हमारे साथ ये जो हमारा प्रॉपर एक, एक सेटअप जो बना हुआ है वहाँ पे ये मैच हो रहा है कि नहीं। तो मैच हो गया तो आप ठीक है एंट्री कर लीजिए। स्टॉप लॉस जो रहेगा आपका, अब इसमें स्टॉप लॉस कहाँ रहता, तो इसमें स्टॉप लॉस सपोर्ट के थोड़ा बहुत नीचे रहता है स्टॉप लॉस, ओके। या फिर हम अपने स्विंग लो जो आ, पास के जो स्विंग लो है, जैसे ये स्विंग लो बना हमारा तो इसके नीचे स्टॉप लॉस रखते हैं। तो इस तरीके से आप ट्रेडिंग कीजिए, चीज़ों को समझिए। नहीं ज़्यादा क्लियर हो पा रहा है तो ट्रेडिंग व्यू में पेपर ट्रेडिंग का ऑप्शन रहता है, आप उसमें जाके ट्रेडिंग कीजिए और अपने आप को इम्प्रूव कीजिए। तो पहले आप लर्निंग कीजिएगा, पहले आप सीखिएगा, तभी आप प्रॉपर अच्छे से ट्रेडिंग कर पाएंगे। क्योंकि देखिए लॉस जो है सारे लोग करते हैं और प्रॉफिट बहुत ही कम लोग करते हैं, इसीलिए ज़रूरी है कि आप पहले प्रॉपर सीखिए। और डिस्क्रिप्शन में मैंने जो है telegram का लिंक दे दिया है, आप वहाँ पे ज्वाइन कीजिए। हम लोग वहाँ पे प्रॉपर चार्ट्स पोस्ट करते हैं और लाइव में चीज़ों को वहाँ पे पब्लिश करते हैं और लेवल्स भी वहाँ पे हम लोग जो लोगों के लेवल्स होते हैं वहाँ पे लोग पोस्ट करते हैं और हम लोग उस पर कुछ ना कुछ डिस्कशन करते रहते हैं कि मार्केट में क्या हो सकता है, क्या चीज़ें हो सकती हैं। तो आपका भी जो व्यू रहेगा आप भी पोस्ट कीजिए, आप लर्न कीजिए, सीखिए। ओके सो गाइज मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में किसी और टॉपिक के साथ। ओके, तब तक के लिए धन्यवाद, शुक्रिया, और आप वीडियो को देखते रहिए, ऐसे कुछ ना कुछ सीखते रहिए।